हेलो यूट्यूब फैमिली, तो कैसे हैं आप लोग? Welcome to your own channel Studymore with Deepak Yadav. So guys, Studymore की आज की वीडियो में हम अपना चैप्टर नंबर फाइव का पार्ट टू कवर करेंगे, इंडियन म्यूजिक को कंटिन्यू करेंगे। इंडियन म्यूजिक हमने चैप्टर फाइव का पार्ट वन में स्टार्ट कर दिया और वो पार्ट ऑलरेडी अपलोड हो चुका है, काफ़ी सारे पार्ट हम लोग अपलोड कर चुके हैं। सो गाइस, यहाँ पर आपको पूरी, आप जो है पूरी सीरीज़ देखना बिल्कुल मत भूलना। हमने लास्ट पार्ट में डिफरेंस बिटवीन पढ़ा था थाट और राग के बीच में, ठीक। तो आज हम उसके आगे से कवर करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ इंडियन म्यूज़िक और कोशिश करेंगे कि हिंदुस्तानी म्यूज़िक को आज हम इसी लेक्चर में ख़त्म कर दें। सो गाइस, यहाँ पर जो आर्ट एंड कल्चर बुक है Nitin singhania की, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक है और यहाँ पर मैं इस तरीके से कवर कर रहा हूँ कि यूट्यूब पे किसी ने भी कवर नहीं करा है, ऑनलाइन किसी ऑनलाइन चीज़ों पे किसी ने भी इस तरीके से बुक को कवर नहीं करा है, ठीक। यहाँ पर मैं पेज टू पेज चीज़ों को पढ़ा रहा हूँ। सो गाइस, आपको अगर आपके पास बुक नहीं है तो आप इसको यहाँ पे बुक की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी, इस तरीके से पढ़ा रहा हूँ। सो गाइस, मैं इतनी बड़ी बात बोल रहा हूँ तो कुछ सोच समझ के बोल रहा हूँ, कुछ मैंने ऐसा पढ़ाया होगा तभी बोल रहा हूँ कि यहाँ पर आपको बुक की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आप पेन और कॉपी लेके बैठते हो, नोट्स बना रहे हो, तो साथ साथ आप यहाँ पे पूरी की पूरी बुक को कवर कर रहे हो मेरे साथ। सो, यहाँ पर हम लोग अब स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट करे। सो गाइस, यहाँ पर स्टार्ट करते हैं। This course is presented by me Deepak Yadav. So guys, यहाँ पे आपने अभी आगे बढ़ने से पहले आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर का बटन आ रहा होगा, इसे बटन को उठा के पटक दो गाइज और इस बटन को ज़रूर दबा दो और ये बटन दब जाना चाहिए गाइज। यहाँ पे इस बटन को दबा देना और बेल आइकन को ज़रूर दबाना ताकि हमारा स्टडी मोर जल्दी से ग्रो कर सके। हंड्रेड सब्सक्राइबर्स बस होने ही वाले हैं। सो गाइज, जल्दी जल्दी यहाँ पे हंड्रेड सब्सक्राइबर्स कंप्लीट करा दो और चैनल को रेड कलर का बटन दबा देना, सब्सक्राइब करा कर देना इसे, क्योंकि यहाँ पे हम और भी स्टैंडर्ड बुक्स लेकर आएंगे जो हम आगे भी कवर करेंगे और सारी बुक मैं इस तरीके से कवर कराऊंगा, पेज टू पेज ही कवर कराऊंगा कि आपको जो स्टैंडर्ड बुक्स है उसके लिए आपको कहीं जाना नहीं पड़ेगा। आप एक ही यहाँ पर स्टडी मोर पर ही सारी बुक्स को अपने लिए यहाँ पर पढ़ सकते हैं, नोट्स बना सकते हैं। सो गाइज़, यहाँ पर अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम्स होती है अपनी प्रिपरेशन से रिलेटेड, ठीक है, अगर प्रिपरेशन से रिलेटेड कोई भी दिक्कत होती है कैसे करें, या फिर हम ऑफिशियल वर्कर्स हैं तो किस तरीके से प्रिपरेशन करें, स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, तो आप मुझसे यहाँ पर इंस्टाग्राम पे बात कर सकते हैं पर्सनली। Deepak underscore one triple zero four के नाम से अकाउंट है। आप इंस्टा पे नहीं हो तो फेसबुक पे बात कर सकते हो, दोनों जगह एक ही प्रोफाइल है, तो दोनों जगह आप मुझसे जुड़ सकते हैं और अपने को यहाँ पर हम अब जो भी आपको प्रॉब्लम्स हो आप मुझे बता सकते हैं, मैं आपको इस जो प्रॉब्लम्स है वो पर्सनली बिल्कुल सॉर्ट आउट कर दूंगा। और गाइस, स्टडी मोर को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। सो गाइस, स्टडी मोर को जल्दी से सब्सक्राइब कर दो। चलते हैं अपने आज टॉपिक के, आज के टॉपिक के ऊपर जो कि क्लासिफिकेशन ऑफ इंडियन म्यूज़िक है। तो गाइस, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है क्लासिफिकेशन ऑफ इंडियन म्यूज़िक, जिसमें हम लोग आज इंडियन म्यूज़िक क्लासिकल म्यूज़िक को देखेंगे, हिंदुस्तानी स्टाइल को हम कंप्लीट करने की पूरी कोशिश करेंगे।
हो सकता है कर्नाटिक स्टाइल को भी ख़त्म कर दें। सो गाइज यहाँ पे लेक्चर में एंड तक बने रहिएगा। और पिछले लेक्चर में हमने क्या पढ़ा था, पॉइंट्स और डिफरेंस पढ़े थे हम लोग थाट और राग के बीच में, यहाँ पे हमने कंप्लीट कर दिया था। तो आगे हम अब आज अपना जो इंडियन क्लासिफिकेशन है, इंडियन म्यूज़िक का क्लासिफिकेशन कैसे है, एक तो क्लासिकल म्यूज़िक है यहाँ पर, फोल्क म्यूज़िक है और इन दोनों का मिक्सचर है और इसमें एक मॉडर्न म्यूज़िक भी है। और इन सब पे किस किस टाइप के म्यूज़िक्स हैं इसके अंदर, वो सब यहाँ पर प्रेजेंट हैं। तो यहाँ पर हम लोग डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं इन सारी चीज़ों को। तो पहले आज हम देखेंगे अपना हिंदुस्तानी स्टाइल को, जो कि क्लासिकल म्यूज़िक के अंडर में आता है। हिंदुस्तानी म्यूज़िक जो है हमारा, यहाँ पर जो हिंदुस्तानी म्यूज़िक है ये बिलोंग करा गया है भारत नाट्य शास्त्र में। यहाँ पे म्यूज़िक के बारे में सबसे पहले हमने नाट्य शास्त्र में ही देखा है, जो कि फोर्टीन सेंचुरी में यहाँ पर बात करी जा रही है। इस टाइम पे हमने इसके टाइम के आसपास हमने म्यूज़िक के बारे में चीज़ों का वहाँ पर देखा है। ठीक, अब जो यहाँ पे हिंदुस्तानी ब्रांच ऑफ म्यूज़िक है, ये ज़्यादातर क्या चीज़ें डिस्कस करती है, म्यूज़िकल स्ट्रक्चर के बारे में, और जो म्यूज़िक है उसको कैसे निखर के लाया जाए, उसे कैसे को निखार के लाया जाए। ठीक है, जो हिंदुस्तानी ब्रांच है उसने अडॉप्ट करा है शुद्ध स्वर सप्तक, यानी सप्तक कौन से होते हैं, सारे गामा पाधा नी। तो ये कुछ शुद्ध स्वर हैं, इन्हें हिंदुस्तानी म्यूज़िक ने अडॉप्ट कर लिया है। यहाँ पे कुछ टेन मेन स्टाइल हैं, दस मेन स्टाइल हैं सिंगिंग, यानी कि हिंदुस्तानी म्यूज़िक को गाने के दस तरीके हैं, दस तरीके हैं, उनको हम डिस्कस करेंगे कुछ इसमें से तरीके, जो कि यहाँ पे दस तरीके कौन कौन से हैं, ध्रुपद, धमर, होरी, ख्याल, टप्पा, चतुरंग, रागा सागर, तारन, सरगम, ठुमरी। तो यहाँ पे कुछ स्कूल्स के बारे में हम पढ़ेंगे जो कि किस स्टाइल से म्यूज़िक को, हिंदुस्तानी म्यूज़िक को गाते थे। सबसे पहले हमारा ध्रुपद स्कूल है, उसे देखते हैं। ये एक सबसे पुराना और सबसे बड़ा फॉर्म कहा जा रहा है हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूज़िक का, और इसके बारे में जो मेंशन है वो भी नाट्य शास्त्र में ही मेंशन है। ठीक है, नाट्य शास्त्र में मेंशन है और टाइम पीरियड 2000 बीसी से लेकर 2000 एडी के अराउंड यहाँ पर इसे नाट्य शास्त्र में मेंशन करा हुआ देखा है। और जो यहाँ पर ध्रुपद का नेम है, ये नेम कहाँ से आया है, ध्रुवा और पड़ा, ठीक है, जिसका मतलब है बोथ वर्सेस, यानी कि बोथ वर्सेस क्या है, इसका मतलब है कि ये दोनों चीज़ों का दर्शा है, एक तो कविता और कविता को इस गाने का एक स्टाइल, ठीक है, उसको जो गाएंगे उसे संग करेंगे, गाएंगे उसको एक गाने का स्टाइल। तो इन दोनों को वर्ड्स को मिलाकर यहाँ पे ये ध्रुपद वर्ड लिया गया है। और ध्रुपद वर्ड जो ये ध्रुपद हमारा स्कूल था, म्यूज़िक का स्कूल था, ये अपने पीक तक पहुँचा अकबर के टाइम पे, और इन्होंने बहुत सारे एम्प्लॉयड को यहाँ पे और पैट्रोनाइज करा था म्यूज़िकल मास्टर्स को, जैसे कि यहाँ पे पेट्रो एक पैट्रोनाइज करा म्यूज़िकल मास्टर को, रखा अपने पास बाबा गोपाल दास को, स्वामी हरिदास तानसेन, जो कि नौ रत्न कहलाए गए मुगल कोर्ट के। ठीक है, और यहाँ पे ये भी कहा जा रहा है कि जो बीजू बावरा सॉन्ग है, यहाँ पे बीजू बावरा है, उन्होंने भी यहाँ पर अकबर के कोर्ट में गाया है, उन्होंने भी। और जो यहाँ पे हम लोगों ने कुछ एविडेंस देखे हैं सिंगर्स के जिन्होंने ध्रुपद में मास्टर किया था राजा मानसिंह तोमर की कोर्ट में, ठीक है, जो कि सिचुएटेड है ग्वालियर में।
उसके बाद चलते हैं तो ध्रुपद जो है एक पोएटिक फॉर्म है, ठीक है, कविता के रूप में गाई जाती है। इसमें यहाँ पर कुछ प्रेजेंटेशन है, कुछ प्रेजेंटेशन स्टाइल बहुत ज़्यादा प्रेजेंटेशन स्टाइल है और यहाँ पे बहुत सटीकता से राग को जो है हम लोग अच्छी तरीके से एकदम खोल कर गाते हैं। उसके बाद जो ध्रुपद है वो अलप से स्टार्ट होता है। अलप क्या होता है हमने प्रीवियस लेक्चर में पढ़ा था, जिसमें कोई वर्ड्स नहीं होते, जो गाने की स्टार्टिंग में गाया जाता है या फिर आ से स्टार्ट करा जाता है ना गाना, तो जो अलप होता है उसे वही कहते हैं। यहाँ पर जो स्टार्ट होता है बिना कोई उसमें कोई वर्ड्स वगैरह नहीं होते हैं। तो ध्रुपद जो है वो भी अलप से स्टार्ट होता है, जो कि विदाउट वर्ड्स स्टार्ट होता है और धीरे धीरे वो उसकी गति बढ़ती चली जाती है, यानी जो उसका स्वर है वो ऊँचे स्वर में चला जाता है, ठीक है। और ये एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है इस परफॉर्मेंस का, एक प्योर म्यूजिक है बिना वर्ड्स के डिस्ट्रैक्शन का। अगर वर्ड्स होंगे तो आप डिस्ट्रैक्ट हो गए, इस वजह से यहाँ पे इसे एक प्योर म्यूजिक कहा जा रहा है। और ध्रुपद में संस्कृत सिलेबल्स का भी यहाँ पे इंक्लूडिंग इंक्लूड बताया हुआ है, यानी कि संस्कृत सिलेबल्स होते हैं, संस्कृत के से रिलेटेड अक्षर होते हैं। और यहाँ पे जो ध्रुपद कंपोजिशन है, यहाँ पे चार से पाँच स्टेंजा होते हैं जो कि परफॉर्म करे जाते हैं दो जने के द्वारा। डिओ, डुओ मतलब डुएट का होता है, दो जने के द्वारा यहाँ पे परफॉर्म करा जाता है। जनरली बात करें तो दो आदमी होते हैं जो कि परफॉर्म करते हैं ध्रुपद स्टाइल परफॉर्मेंस को, और तनपुरा और पखावज यहाँ पे, यहाँ पे इनके साथ होते हैं, ठीक। उसके बाद जो ध्रुपद सिंगिंग है यहाँ पर उसे ये कहा जा रहा है वो डिवाइड करी गई है चार फॉर्म्स में, जो कि बानी वानीज के बेसिस पे यहाँ पर कहा गया है जो परफॉर्म करी जाती हैं। और वो चार कौन कौन से बेसिस हैं वो ये हैं हमारे दगारी घराना, दरभंगा घराना, ठीक है, उसके बाद बेतिया घराना और तलवंडी घराना। तो घराना क्या होता है? घराना यहाँ पर आप समझ लो एक घर के टाइप का होता है, जो कि यहाँ पे एक सोशल सोशल ऑर्गेनाइजेशन होता है। यहाँ पर म्यूजिशियंस, डांसर्स को रखा जाता है अप्रेंटिसशिप पर। उसके बाद यहाँ पर घरान, जो ये वर्ड घराना है कहाँ से आया है? उर्दू और हिंदी वर्ड से, घर से, जिसका मतलब है फैमिली और हाउस। यहाँ पे जो म्यूजिक म्यूजिकल आइडियोलॉजी ओरिजिनेट होती है, यानी सारे म्यूजिशियंस बैठे होते हैं साथ में, बहुत सारे म्यूजिशियंस होते हैं, तो एक दूसरे से आइडिया क्रिएट होता है किस तरीके से गाना जाए, तो आइडिया क्रिएट पे क्रिएट होता रहता है। अब जो ये घरन है, घराना भी कह सकते हैं इंग्लिश में घरन, मैं घराना कह दे रहा हूँ, चलो। जो ये घराना ये इंडिकेट करता है एक म्यूजिकल म्यूजिकोलॉजिकल आइडियोलॉजी जो हम अभी बता बात कर चुके हैं जिसकी, और यहाँ पे डायरेक्टली अफेक्ट करता है थिंकिंग के ऊपर, teaching, परफॉर्मेंस और अप्रिसिएशन ऑफ म्यूजिक के ऊपर। कुछ घरानास जो कि बहुत अच्छी तरीके से जाने जाते हैं गाने के लिए, जो कि हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूज़िक के लिए जाने जाते हैं कुछ घराना, वो कौन कौन से हैं? आगरा घराना, ग्वालियर, इंदौर, जयपुर, किराना और पटियाला। इनमें से कुछ के बारे में हम पढ़ेंगे भी। पहले हम लोग जो ये हमारे कुछ ये हैं ध्रुपद जो कि गाए जाते हैं चार फॉर्म में, वो कौन कौन से घराना है, ठीक है। वो है पहला हमारा दगारी घराना, ये जो कि दगर फैमिली गाती है, दगरवाणी।
और ये जो स्टाइल है ये बहुत ज़्यादा जोर देता है अलाप के ऊपर। अलाप क्या होता है, जो हमारा गाने के स्टार्टिंग में गाया जाता है। जो दगर्स हैं वो मुस्लिम्स हैं, लेकिन वो ज़्यादातर हिंदू टैक्स से रिलेटेड गाने गाते हैं, हिंदू गॉड गॉडेसेस देवी देवताओं के गाने गाते हैं। जैसे एग्जाम्पल है हमारे पास गुंदेचा ब्रदर्स जो कि जयपुर से हैं। उसके बाद आता है हमारे पास दरभंगा घराना, ठीक है। ये जो गाता है खंदारवाणी गाता है, गुहारवाणी गाता है, और ये ज़्यादातर जोर देते हैं राग आलाप के ऊपर। राग क्या, यानी कि उसकी मधुरता के ऊपर, मेलोडिक स्ट्रक्चर के ऊपर ज़्यादातर ध्यान देते हैं। एज वेल एज यहाँ पर जो सॉन्ग्स होते हैं उसकी जो उसको निखारपन, उसका जो निखर के आता है, जो एक सुंदरता के ऊपर उसका बहुत ज़्यादा काम करते हैं। और यहाँ पर लायकरी भी इनकॉर्पोरेटेड सम्मिलित है इसी इसी गाने में। उसके बाद जो एक्सपोनेंट हैं इस स्कूल के वो हैं मलिक फैमिली। करेंटली की बात करें जो कुछ परफॉर्मिंग मेंबर्स हैं जो दरभंगा घराने में यहाँ पे परफॉर्म करते हैं वो हैं रामचतुर मलिक, प्रेम कुमार मलिक और सियाराम तिवारी, ठीक। उसके बाद आता है हमारा बेतिया घराना। ये परफॉर्म करा जाता है नोहर और खंदरवाणी स्टाइल में, और यहाँ पे कुछ अद्भुत टेक्निक हैं जो कि ट्रेन करी जाती हैं इन फैमिलीज़ में, ठीक है। फर्दरमोर जो यहाँ पे फॉर्म है ध्रुपद की, ये प्रिविलेंट है बेतिया या फिर दरभंगा स्कूल में, जो कि जानी जाती है हवेली स्टाइल से। उसके बाद जो लास्ट फॉर्म है वो हमारा तलवाड़ी, यहाँ पे तलवंडी घराना। ये लोग खंदरवाणी गाते हैं, लेकिन यहाँ पे फैमिली जो होती है ये इनकी पाकिस्तान पाकिस्तानी बेस्ड होती है, इस वजह से इन्हें बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्टी होती है इंडियन म्यूज़िक को गाने में। हाँ, घराने के बारे में हमने पढ़ ही लिया। अब हम बात करते हैं ख्याल की, ठीक है। ख्याल क्या है, ये भी हमारा एक स्टाइल है हिंदुस्तानी म्यूज़िक को गाने का, ठीक है। जैसे हमारा ध्रुपद है वैसे यहाँ पे ख्याल है। जो हमने दस स्टाइल पढ़े थे ना उसमें से एक ख्याल भी है। अब ख्याल के बारे में पढ़ें, जो वर्ड ख्याल है कहाँ से आया आपको समझ में आ रहा होगा, इमेजिन करना ख्याल जो है। तो यहाँ पे डिराइव करा गया एक पर्शियन पर्शियन वर्ड से, जिसका मतलब आइडिया और इमेजिनेशन, ठीक है, इमेजिन करना। जो इस ये जो वर्ड, ये जो स्टाइल है, ये ओरिजिन हुआ और यहाँ पे विशेषता ज़्यादातर प्रदान करी जाती है अमीर खुसराव को, ठीक है, इसके ओरिजिन इसके ओरिजिनेटेड के पीछे। उसके बाद जो ख्याल है ये ज़्यादातर शॉर्ट सॉन्ग गाते हैं, छोटे छोटे गाने गाते हैं, हालांकि दो से लेके जो आठ लाइन के गाने होते हैं वही गाने गाते हैं। सुल्तान मोहम्मद शर्की जो है उन्हें उन, उन्होंने ज़्यादा बहुत ज़्यादा पैट्रोनेज दिया ख्याल को फिफ्टीन सेंचुरी में। और जो मोस्ट यूनिक फीचर है ख्याल का वो यहाँ पर ये लोग तान का इस्तेमाल करते हैं अपने कॉम्पोजिशन में। और जो ख्याल होता है वो दो टाइप के गाए जाते हैं, एक बड़ा ख्याल एक छोटा ख्याल। आपको नाम से समझ में आ रहा होगा, जो बड़ा ख्याल है वो स्लो टेम्पो में गाया जाता है, यानी कि धीमी गति में गाया जाता है। छोटा ख्याल बहुत तेज़ गति में गाया जाता है। उसके बाद बात करें जो ये थीम होता है ख्याल का, ये बहुत रोमांटिक होता है, ठीक है, नेचर में रोमांटिक होता है। ख्याल का जो कंपोजिशन होता है, ये लोग लॉर्ड कृष्णा, कृष्ण जी को बहुत ज़्यादा, कृष्ण जी की भक्ति को यहाँ पे प्रेज ज़्यादा करते हैं। जो यहाँ पर ख्याल के जो मेजर घरानाज हैं वो कौन कौन से हैं, पहला है हमारा ग्वालियर घराना, ठीक है, घराना के बारे में हमने पढ़ ही लिया। ये एक ओल्डेस्ट घराना कहा जा रहा है, एक पुराना घराना कहा जा रहा है, ठीक है।
जो कि मोस्ट एलोबरेटेड ख्याल घराना कहता, कहा जाता है। और यहाँ पे बहुत ज़्यादा सख्त तरीके से और बहुत ज़्यादा इक्वली, इक्वली जोर दिया जाता है एक उसके सॉन्ग के मधुरता के ऊपर, साथ साथ उसकी रिदम के ऊपर। जो मोस्ट पॉपुलर एक्सपाउंडर हैं इस घराना के वो हैं नाथू खान और विष्णु पलुस्कर। उसके बाद आता है हमारा सेकंड किरण घराना। ये जो घराना है इसे नेम दिया गया है किरण। किरण कब नेम दिया है? पहले यहाँ पे उत्तर प्रदेश में एक जगह है उसे नेम दिया गया किरण। उसके बाद यहाँ पे बाद में यहाँ पे एक घराना बना जिससे नाम दिया गया किरण घराना। अब जो ये किरण घराना है ये फेमस है अपने वर्क के लिए, जो कि यहाँ पर ये लोग बहुत ज़्यादा, अ, जो एकदम ठीक, एकदम जो सटीक होती है ना, एकदम सटीक ट्यूनिंग करते हैं और साथ ही साथ नोट स्वर का एकदम सटीक तरीके से इस्तेमाल करते हैं। इस वजह से ये लोग ज़्यादा जाने जाते हैं। जो किरण घराना है ये ज़्यादातर जाने जाते हैं अपनी मास्टरी के लिए, जो इन्होंने स्लो टेम्पो राग्स में कर रखा है, यानी कि जो धीमी गति से गाना गाया जाता है, धीरे धीरे जो लव सॉन्ग्स वगैरह होते हैं वो धीरे धीमी गति से जाते हैं, उसमें इन्होंने इन्हें महारत प्राप्ति है। उसके बाद ये लोग ज़्यादातर जोर देते हैं मेलोडी के ऊपर, मधुरता के ऊपर ज़्यादातर जोर देते हैं। और ये लोग इतना कोशिश करते हैं कि जो इतना मतलब धीमी गति से गाते हैं ताकि जो एक एक वर्ड है उनका जो प्रोनाउंसिएशन है वो बिल्कुल क्लियरली सुनाई दे। उसके बाद यहाँ पे बहुत बहुत सारे सिंगर्स आए, ग्रेट सिंगर्स थे जो कि जाने जाते थे, लेकिन जो मोस्ट फेमस सिंगर्स है किरण घराना के वो हैं पंडित भीमसेन जोशी और गंगूबाई हंगल। उसके बाद आता है हमारा लास्ट आगरा घराना। यहाँ पे क्या है, जो हिस्टोरियंस हैं उन्होंने वहाँ उनमें बहस हुई है कि जो खुदा बख्श हैं उन्होंने एस्टेब्लिश करा ये वाला घराना नाइनटीन सेंचुरी में, लेकिन जो म्यूजिकोलॉजिस्ट हैं वो बहस कर रहे हैं कि हाजी सूजन खान ने यहाँ पर ये फाउंड करा है। ठीक है, ये बहस चलती रही है, किससे पक्ष में गया रिजल्ट यहाँ पे कुछ पता नहीं। अब जो ये फयाज खान है इन्होंने दोबारा जीवित किया घरान को, घराना को, इस घराना को, इसे एक फ्रेश और लिरिकल टच देने के बाद। सिंस उसके बाद से यहाँ पे इसे एक दोबारा नेम दे दिया गया आगरा घराना को, और नाम क्या दिया गया, रंगीला घराना। ठीक है, अब जो कंपोजिशन है इसके, अ, अगर आगरा घराना के अंडर में यहाँ पे किस तरीके के गाने गाए जाते हैं, ख्याल प्लस ध्रुपद दोनों का मिक्सचर गाया जाता है। करेंटली की बात करें अभी की जो मेजर एक्सपाउंडर हैं इस स्कूल के वो हैं मोहसिन खान नियाजी और विजय किचलू। ठीक, उसके बाद आते हैं हम लोग पटिया घराना, पटियाला घराना पे। नेक्स्ट है हमारा पटियाला घराना। इसमें क्या है, जो बड़े फतेह अली खान हैं, अली बख्श खान हैं, इन्होंने स्टार्ट किया ये घराना नाइनटीन सेंचुरी में। सॉरी गाइस, जो मैंने इससे पहले वाला घराना था उसमें बोल दिया कि वो लास्ट है, लास्ट नहीं था वो आगरा घराना। इसके बाद एक ये पटियाला और भिंडी बाजार घराना हो रहा है, उसके बाद हमारा दूसरा स्टाइल है। ठीक, तो यहाँ पे मैंने बता दिया ये। अब जो ज़्यादातर जोर देते थे ये ग्रेटर रिदम के ऊपर जोर देते थे, और इनके कंपोजिशंस के दौरान ये ज़्यादातर जोर देते थे इमोशंस के ऊपर। ठीक है, इमोशंस कैसे लाएंगे, गाने में एक मधुरता, एक सुंदरता देने के बाद। ठीक है, जो कि यहाँ पे ऑर्नामेंटेशन का काम करता था वो है अलंकार। अगर गाने में अलंकार का इस्तेमाल करोगे, सुंदरता डालोगे, तो वहाँ पे ऑब्वियसली इमोशन क्रिएट होंगे।
और ये लोग ज़्यादातर यहाँ पे तांस के ऊपर काम करते थे। जो घराना है ये वाला, ये बहुत ज़्यादा अद्भुत क्यों है? क्योंकि ये लोग तांस का इस्तेमाल करते थे, गामक, गायकी और तारन स्टाइल का इस्तेमाल करते थे। अब भेंडी बाज़ार घराना, यहाँ पे जो छज्जू खान है, नाजिर खान है, खादिम हुसैन खान है, इन्होंने फाउंड किया है नाइनटीन सेंचुरी में, ठीक है। और इन्होंने पॉपुलैरिटी प्राप्त करी, फेम मिला इन्हें सिंगर्स के दौरान पे। कब कब पहले इन्हें ट्रेन करा गया, इनकी ट्रेन कैसे करा गया ताकि ये अपनी ब्रीथ जो है, अपने सांस को कंट्रोल में रखें और बहुत लंबे समय तक, और कोशिश करें कि एक ही सांस में लंबा सा गाना गाएं, जो कि यहाँ पे बहुत मुश्किल काम है। ये टेक्निक जो होती है वो बहुत हार्ड होती है, ठीक। उसके बाद जो हमारा नेक्स्ट स्टाइल आता है वो है तारन स्टाइल, ठीक है। ताराना स्टाइल जो है, तारन स्टाइल जो भी कहो, ये भी हमारा, ये जो टेन मेन स्टाइल पढ़े थे ना हमने हिंदुस्तानी म्यूज़िक के, उसमें से ही हमने ध्रुपद पढ़ लिया, उसके बाद यहाँ पे ख्याल पढ़ लिया, अब हम ताराना स्टाइल पढ़ते हैं। स्टाइल में क्या होता है, ये हमारे कुछ फेमस स्टाइल हैं, हैं तो वो दस, दस में से ये कुछ फेमस हैं जो कि प्रेजेंट है यहाँ पे बुक में, और UPSC जिसमें से क्वेश्चन पूछता है, तो आपको यही चीज़ें कवर करनी है। ताराना अभी स्टाइल में क्या होता है, जो रिदम होता है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अब जो स्ट्रक्चर होता है यहाँ पे बहुत ज़्यादा मेलोडिक होता है, ठीक है, ये भी मधुरता के ऊपर काम करते हैं। यहाँ पे ये लोग बहुत सारे वर्ड्स का इस्तेमाल करते हैं और बहुत ज़्यादा तेज़ गति में गाना गाया जाता है। ये लोग फोकस करते हैं, ये लोग किस चीज़ के ऊपर फोकस करते हैं, रिदम को प्रोड्यूस करने के लिए। और जो सिंगर्स होते हैं उन्हें बहुत ज़्यादा ट्रेनिंग की ज़रूरत होती है, बहुत ज़्यादा स्किल्स की ज़रूरत होती है, क्योंकि यहाँ पे उस, उसको जो रिदम होती है ना वो ऊंची नीची होती है, उसको कंट्रोल करने के लिए। उसके बाद करेंटली में जो बात करें, जो वर्ल्ड्स के जो फास्टेस्ट तारा सिंगर हैं वो हैं पंडित रतन मोहन शर्मा। इसका, इस पर क्वेश्चन बन सकता है, इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन कर लो। जो वर्ल्ड्स फास्टेस्ट तारन सिंगर है पंडित रतन मोहन शर्मा, जो कि यहाँ पर मेवाती घराना के हैं। 2011 में जो ऑडियंस है यहाँ पे पंडित मोतीराम संगीत समारोह में गई हैदराबाद में, और इन्हें टाइटल दे दिया गया तारन का बादशाह, किंग ऑफ तारन कह दिया गया। अब आते हैं हम लोग कुछ, ये जो हमारा क्लासिफिकेशन है दूसरा है, वो तो हमारा हमने अभी पढ़ा classical style of Hindustani music, और ये सेमी क्लासिकल, ये थोड़े बहुत कुछ सेमी क्लास, ये थोड़े बहुत क्लासिकल स्टाइल से रिलेट करते थे हिंदुस्तानी म्यूजिक के। वो कौन कौन से स्टाइल थे? ये जो semi classical style of music है ये भी बेस्ड है, किस पे बेस्ड है, स्वर यानी नोट के ऊपर बेस्ड है। और यहाँ पे कुछ थोड़ा बहुत डिविएट होता है, यानी पहले यहाँ पे ये लोग ऊंचे स्वर से लाइटर वर्जन पे चले जाते हैं, ठीक है, लाइटर वर्जन पे चले जाते हैं, जैसे कि भूपली, मालकुश, इन सब का इस्तेमाल करा जाता है। कुछ प्रोमिनेंट सेमी क्लासिकल स्टाइल्स हैं जैसे कि ठुमरी, टप्पा, गज़ल, इन सब के बारे में भी हम कवर करेंगे। पहले हम लोग ठुमरी के बारे में जान लेते हैं। ठुमरी जो है वो मिक्स राग्स के ऊपर बेस्ड है, यानी कि मिक्सचर, मधुरता का मिक्सचर के ऊपर बेस्ड है। और जो कॉमनली यहाँ पे इसे कंसीडर करा जाता है एक सेमी क्लासिकल इंडियन म्यूजिक। जो इसका कॉम्पोजिशन है ये तो रोमांटिक और धार्मिक नेचर है। ये जो गाना होता है ठुमरी, ये धार्मिक से रिलेटेड या फिर रोमांटिक से गाया जाता है। और ये लोग इंस्पायर हुए हैं भक्ति मूवमेंट से।
ठीक है। और भक्ति मूवमेंट में इन्होंने क्या पसंद आया इन्हें, जो कि गर्ल्स गोपियों का जो प्यार है कृष्ण जी के प्रति, उन चीज़ों से ज़्यादा प्रभावित हुए हैं। और जो लैंग्वेज यूज़ करी जाती है इस कंपोजिशन में वो हिंदी और अवधी का इस्तेमाल करा जाता है, साथ साथ ब्रज भाषा का भी इस्तेमाल किया जाता है, ठीक। उसके बाद जो कंपोजिशन है यहाँ पे ज़्यादातर ये लोग फीमेल, यानी यहाँ पर फीमेल गाती हैं गाने को। जो ठुमरी है ये एक कैटेगरी के यहाँ पे कैटेगरी इस्तेमाल करती है, जो कि यहाँ पे कुछ और लाइटर हैं, जहाँ पे कुछ और भी हैं। ठुमरी के कुछ कैटेगरी हैं, वो कौन कौन सी हैं? दादरा, होरी, खजारी, सावन, झूला और चैती। और यहाँ पे कुछ मेन स्टाइल हैं ठुमरी के, दो मेन स्टाइल हैं, वो है एक पूर्वी ठुमरी, पंजाबी ठुमरी। पूर्वी ठुमरी धीमी गति में गाया जाता है, पंजाबी ठुमरी तेज़ गति में गाया जाता है। जो मेन घरानाज हैं ठुमरी के वो हैं बनारस में बेस्ड हैं, लखनऊ में बेस्ड हैं, और एक जो टाइमलेस वॉइस ऑफ सिंगिंग है, ठीक है, जो ठुमरी की समझ लो रानी थी जो गाने में, वो है बेगम अख्तर, ठीक है, आपको ये भी याद रखना है, बेगम अख्तर हैं जो कि यहाँ पे एक हाउस होल्ड नेम है अपनी, यहाँ पर ये जानी जाती है अपनी एक भारी आवाज़ के लिए, ठीक है। उसके बाद आता है हमारा टप्पा स्टाइल। टप्पा भी हमने यहाँ पे जो टेन मेन स्टाइल्स हैं वो भी टप्पा उसमें भी पढ़ा था, लेकिन ये सेमी क्लासिकल स्टाइल में आता है। टप्पा में क्या है, ये स्टाइल में जो रिदम जो होता है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जो कंपोजिशंस होता है ये बेस्ड होते हैं सबल के ऊपर, नॉटी कंस्ट्रक्शंस के ऊपर, ठीक है, सबल के ऊपर और नॉटी कंस्ट्रक्शन यानी सूक्ष्म और जो जटिलता होती है ना गाने की उसके ऊपर। और ये ओरिजिनेट हुआ है फोल्क सॉन्ग से। और फोल्क सॉन्ग्स किसका, कैमल राइडर्स का, जो कैमल के ऊपर बैठते हैं, राइड करते हैं, जो कि नॉर्थ वेस्ट इंडिया में होता है। लेकिन इसने जो यहाँ पे वैधता प्राप्त करी as a semi classical vocal specialist, कहाँ पर प्राप्ति करी, जब ये, ये जो गाना है ये मुगल कोर्ट में लाया गया, Mughal court of emperor Mohammad Shah की कोर्ट में जब ये लाया गया तब इसे लेजिटिमेसी प्राप्त करी गई। उसके बाद गज़ल हम पढ़ते हैं। गज़ल में क्या होता है सबको पता होगा गज़ल के बारे में। ये एक पोइटिक फॉर्म है जहाँ पर रिदमिक कंप्लेट्स का यूज़ करा जाता है, कपलेट नहीं कपलेट्स का यूज़ करा जाता है, यानी कि दो लाइन का इस्तेमाल करा जाता है। और जो ये लाइन होती हैं दोनों एक दूसरे से अलग-अलग होती हैं। और गज़ल जो होता है ये अंडरस्टैंड करा जाता है एक पोइटिक एक्सप्रेशन के थ्रू, यानी कि कैसे एक तो दर्द के लिए, दर्द से यहाँ पे इसे दर्द की तरीके से देखा जाता है, देखा जा सकता है, प्यार की तरीके से देखा जा सकता है, ठीक है, कुछ इस तरीके से यहाँ पे गज़ल को गाया जाता है। इन सब के कॉन्टेक्स्ट के ऊपर, इन ये सारे थीम्स के ऊपर यहाँ पे गज़ल गाई जाती है। ये भी कहा जाता है कि जो गज़ल ओरिजिनेट हुई सबसे पहले यहाँ पे ईरान में हुई टेंथ सेंचुरी एडी में। जो गज़ल होती है वो बारह अशार यानी बारह कपलेट्स है, बारह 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 कपलेट हो गई तो मतलब चौबीस लाइन है, बारह प्लस बारह, ट्वेंटी फोर लाइन से ज़्यादा नहीं हो सकती गज़ल। उसके बाद यहाँ पे ये कहा जा रहा है कि जो अमीर खुसरो है ये मोस्ट एक्सपाउंडर थे आर्ट ऑफ मेकिंग गज़ल के। उसके बाद जो गज़ल है यहाँ पर ये कोई स्पेसिफिक फॉर्म नहीं थी, बट ठीक है ये स्पेसिफिक फॉर्म नहीं है, लेकिन जब ये पहले जब ट्रेडिशनली ये गाई जाती थी पहले, काफ़ी पहले, तो ये लव से यहाँ पे लव से डील करती थी, जो इसके एक सब्जेक्ट से डील करती थी, जो कि यानी लव से रिलेटेड यहाँ पर गज़ल वगैरह गाई जाती थी। और लव ऐसा जो कि अटूट हो।
उसके बाद कुछ फेमस पर्सन हैं जो कि गज़ल से एसोसिएट करे जाते हैं, वो हैं मोहम्मद इकबाल, मिर्ज़ा गालिब, रूमी थर्टीन सेंचुरी वाले, हाफिज़ फोर्टीन सेंचुरी वाले, काजी नजरुल इस्लाम और एटसेट्रा, और अन्य कुछ ऐसे लोग भी हैं। उसके बाद आता है हमारा कर्नाटिक म्यूजिक। सो गाइस यहाँ पे फाइनली हम लोग कर्नाटिक म्यूजिक में पहुँच गए हैं। हो सकता है हम आज कर्नाटिक म्यूजिक को भी ख़त्म कर दें। कर्नाटिक म्यूजिक क्या है? कर्नाटिक जो ब्रांच है इसने क्रिएट करा है म्यूज़िक को, जो कि यहाँ पर ट्रेडिशनली ऑक्टेव में यहाँ पे प्ले करा जाता है। जो म्यूज़िक है ये कृति बेस्ड है, यानी जो ज़्यादातर फोकस होता है ये लिरिक क्वालिटी के ऊपर फेस करता है। जो गाने के लिरिक्स होता है ना, गाने के लिरिक्स होते हैं, ये लिरिक्स के ऊपर ज़्यादातर उसकी क्वालिटी, उसकी क्वालिटी के ऊपर ज़्यादातर ये लोग फोकस करते हैं, ठीक। और जो सारे कॉम्पोजिशन होते हैं कर्नाटिक स्टाइल में, इसके कुछ पार्ट्स होते हैं, यानी ये पार्ट्स आपको पढ़, यानी कि कोई भी कर्नाटिक म्यूज़िक हो, इसमें वन टू थ्री फोर, ठीक है, ये चार पार्ट होते हैं। कोई भी कर्नाटिक म्यूजिक हो, इन चार के बिना वो नहीं हो सकता, ठीक है, वो कर्नाटिक म्यूजिक कहलाएगा नहीं। इन चारों में ये चीज़ें प्रेजेंट रहेंगी। सबसे पहली चीज़ क्या प्रेजेंट रहेगी? पल्लवी, जो कि फर्स्ट और सेकंड लाइन होती है गाने की, उसे कहते हैं पल्लवी, ठीक है। और यहाँ पे जो ये पोर्शन होता है ज़्यादातर रिपीट होता है हर स्टेंजा में। आप भी देखते होंगे जो पोएम वगैरह होती है उसमें स्टेंजा में जो शुरू की दो लाइन होती है वो रिपीट होती रहती हैं। उसके बाद आता है हमारा सेकंड अनुपल्लवी। ये जो दो लाइनें होती हैं, दो लाइन इकट्ठी साथ होती है अनुपल्लवी, इसे इसे कहते हैं हम लोग, ठीक है। दो लाइन को इकट्ठा जो दो लाइन होती है उन्हें हम कहते हैं अनुपल्लवी। और यहाँ पे जो ये गाए जाते हैं, ये गाने, ये सॉन्ग के बिगिनिंग में गाया जाता है, कभी-कभी एंड में भी गाया जाता है, लेकिन यहाँ पे ये नेसेसरी नहीं है कि ये रिपीट करा जाए हर स्टेंजा में, ठीक है। पल्लवी जो है वो रिपीट होती है, लेकिन यहाँ पे अनुपल्लवी कोई नेसेसरी नहीं है कि यहाँ पे रिपीट हो। उसके बाद आता है हमारा वर्णम, ये भी प्रेजेंट होना चाहिए कर्नाटिक म्यूजिक में। ये कॉम्पोजिशन है जो गाया जाता है गाने के बिल्कुल शुरुआत में, बिगिनिंग में। और ये क्या यहाँ पे क्या रिवील करता है, जो राग होता है ना रेसिटल के राग यानी मेलोडिक स्ट्रक्चर होता है, ऑडियंस को वो रिवील करता है। और यहाँ पे ये दो पार्ट से बना हुआ होता है, पूर्व राग, ठीक है, पूर्व पूर्वांग और यहाँ पे उत्तरांग। इसके बारे में हमने पढ़ा था गाइस, वीडियो को पॉज करो, आपने पहले वाली वीडियो देखी है इससे पार्ट वन इंडियन म्यूजिक का, तो आपको पता होगा, जल्दी से यहाँ पे कमेंट सेक्शन में बताओ। उसके बाद ये जो ये जो फोर्थ चीज़ यहाँ पे प्रेजेंट होनी चाहिए कर्नाटिक म्यूजिक में वो है राग मलिक, ठीक है। राग मलिक ये जो ज़्यादातर यहाँ पे इसे हम कंक्लूडिंग पार्ट कहते हैं, जो कंक्लूजन होता है ना गाने का जो एंड होता है उसे हम कहते हैं राग मलिक, ठीक है, कर्नाटिक म्यूजिक में। तो जो ये पार्ट होता है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और जो सोलोइस्ट होता है, जो सिंगल पर्सन गा रहा होता है, यहाँ पे फ्री होता है, वो कुछ भी करे। उसके बाद जो कर्नाटिक म्यूजिक होता है वो यहाँ पर मृदंगम, मृदंगम का एक इंस्ट्रूमेंट है, इसके साथ प्ले करा जाता है। जो यहाँ पे पीस होता है एक मधुरता का यहाँ पर, ठीक है, मधुरता का, अगर यहाँ पे जो फ्री रिदम का इस्तेमाल करेंगे मृदंगम में तो वो थनम कहलाएगा। लेकिन यहाँ पे जो पीसेस होंगे, जब अगर यहाँ पे मृदंगम का, जब यहाँ पर मृदंगम का यहाँ पे इस्तेमाल नहीं करेंगे हम लोग तो वो रगम कहलाएगा। बस इतना समझ लो, जब हम मृदंगम इंस्ट्रूमेंट के साथ गाना गाएंगे तो वो थनम कहलाएगा, जब नहीं गाएंगे तो वो रगम कहलाएगा, ठीक। डिफरेंस बिटवीन देख ले रहे हैं, डिफरेंस बिटवीन हम हिंदुस्तानी म्यूजिक और कर्नाटिक म्यूजिक। यहाँ पे इन्फ्लुएंस कहाँ से आया है?
इन्फ्लुएंस हिंदुस्तानी म्यूज़िक कहाँ से प्रभावित हुआ है? अरब, पर्शियन और अफगान अफगान से। कर्नाटिक म्यूज़िक अपना खुद का खुद का स्टाइल है इन लोगों का। उसके बाद जो फ्रीडम है, ये लोग ज़्यादा फ्री हैं यहाँ पर। Scope of artist to improvise, यहाँ पे स्कोप ऑफ वेरिएशंस, वेरिएशंस के थ्रू यहाँ पे ये चीज़ों को ऊपर नीचे कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे कर्नाटिक म्यूज़िक में कोई फ्रीडम नहीं होती। सभी स्टाइल्स कैसे होते हैं? यहाँ पे कुछ सेवरल स्टाइल्स हैं और यहाँ पे जो घरन्स का एमरजेंस हुआ है, लेकिन यहाँ पे जो स्टाइल स्टाइल्स हैं वो एक पर्टिकुलर स्टाइल के ऊपर यहाँ पे गाने गाए जाते हैं, लेकिन यहाँ पे ढेर सारे अलग अलग स्टाइल के ऊपर गाने गाए जाते हैं। ये यहाँ पे जो इंस्ट्रूमेंट्स इंस्ट्रूमेंट्स में किसकी ज़रूरत पड़ती है, मतलब किस म्यूज़िक में इंस्ट्रूमेंट की ज़रूरत पड़ती है, ठीक है। ये दिख रहा है नीड फॉर इंस्ट्रूमेंट। तो हिंदुस्तानी म्यूज़िक जो है यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसा कि यहाँ पे वोकल यानी कि हमारे गले में जितना दम है उतना ही यहाँ पे इंस्ट्रूमेंट का भी इस्तेमाल होना ज़्यादा ज़रूरी है। और ये लोग ज़्यादातर अपने गले पे विश्वास रखते हैं। उसका राग में यहाँ पे छः राग होते हैं, यहाँ पे बहत्तर राग होते हैं। टाइम की बात करें तो यहाँ पे टाइम का पालन करता है, ये पालन नहीं करता। उसके बाद जो मेजर इंस्ट्रूमेंट्स यूज़ होते हैं वो तबला, सारंगी, सितार का इस्तेमाल करा जाता है हिंदुस्तानी में, वीणा, मृदंगम और मंदोलिन का इस्तेमाल करा जाता है कर्नाटक में। उसके बाद यहाँ पे जो एसोसिएशन पार्ट्स ऑफ इंडिया में, यानी किस पार्ट्स में यहाँ पे एसोसिएटेड है, वो नॉर्थ इंडिया से है हिंदुस्तानी म्यूजिक, साउथ इंडिया से कर्नाटिक म्यूजिक। और यहाँ पे कुछ कॉमन चीज़ें हैं दोनों के बीच में, फ्लूट और वायलिन दोनों के अंदर यहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है। सो गाइज यहाँ पे एक कॉमन चीज़ भी है, तो आप इसे चीज़ को याद रख सकते हो, ठीक, क्वेश्चन बन सकता है। सो, यहाँ पे हम लोग अपना आज का लेक्चर, अपना सेशन आज का ख़त्म करते हैं, और जो कल हमारा लेक्चर आएगा वो आएगा फोल्क म्यूज़िक पे, और फोल्क म्यूज़िक को भी कल हम अपने एक ही सेशन में ख़त्म कर देंगे, ठीक है। और कोशिश करेंगे जो फ्यूजन है क्लासिकल और फोल्क का, उसे भी हम लोग कवाली वगैरह को ख़त्म कर दें। जल्द से जल्द हम यहाँ पे निपटाने की कोशिश कर रहे हैं अपनी इंडियन Art&Culture को, कोशिश कर रहे हैं कि प्रीलिम से पहले निपटा कर आपको यहाँ पर पूरी प्रोवाइड करा दें। सो गाइस यहाँ पे आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड कलर का नीचे बटन आ रहा होगा, guys please subscribe the channel. बस हंड्रेड यहाँ पर क्रॉस करने वाला है हमारा Studymore चैनल। सो गाइस जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करो, हंड्रेड सब्सक्राइबर्स हो जाएंगे। सो गाइस यहाँ पे प्लीज़ जल्दी जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, सपोर्ट दिखा देना थोड़ी सी। और अब हम लोग मिलेंगे आप लोगों से नेक्स्ट लेक्चर में। आज के लिए बाय बाय।